दोस्तों, आजकल सभी लोग upi का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। आप भी upi का इस्तेमाल कर पेमेंट ज़रूर करते होंगे। upi payment आप कई तरीके से कर सकते हैं, जैसे कि आप google pay, phonepe, paytm, mobikwik, WhatsApp पे या सभी बैंकों का अपना अपना upi ऐप है, जैसे कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का bhim सेंट पे, बैंक ऑफ बड़ौदा का bhim बड़ौदा पे, इसी तरीक़ा से और भी बैंकों का अपना अपना upi ऐप है। इसके अलावा सभी बैंकों का मोबाइल बैंकिंग ऐप के अंदर भी upi का ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पर npci की तरफ से नोटिस जारी किया गया है। npci ने नोटिस में क्या कहा है, इस वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे। npci upi payment को सुरक्षा को लेकर के एक बड़ा अपडेट दिया है। नई गाइडलाइन जारी किया गया है upi payment को लेकर के। सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए npci ने नया गाइडलाइन जारी किया है। तो डिटेल में हम देख लेते हैं कि क्या है नया गाइडलाइन और आपको इससे क्या फ़ायदा होने वाला है। दोस्तों, अब तक जितने भी upi एप्लीकेशन हैं जो कि upi payment की सर्विस उपलब्ध कराती है, चाहे third party application Google Pay, PhonePe, Amazon Pay, Paytm, mobikwik या फिर व्हाट्सएप पे, या जितने भी बैंक जो कि upi सर्विस उपलब्ध कराती है, उसमें से कुछ एप्लीकेशन upi payment करते हुए लोकेशन का परमिशन मांगता है। यानी कि जब आप upi से पेमेंट करते हैं तो उस समय आपसे लोकेशन को ऑन करने के लिए कहा जाता है। जब तक आप लोकेशन को ऑन नहीं करते हैं तब तक आप upi से पेमेंट नहीं कर पाते हैं। upi payment करते टाइम आप लोकेशन की परमिशन नहीं करते हैं तो फिर आप upi से पेमेंट नहीं कर पाते हैं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए npci ने सभी upi ऐप को नया गाइडलाइन जारी किया है। npci की तरफ से नया अपडेट जारी किया गया है।
जैसे कि दोस्तों, अभी आप google pay के माध्यम से किसी को भी पेमेंट करते हैं, कोई भी क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट करते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर अमाउंट फिलअप करते हैं, इसके बाद पे पर क्लिक करते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ रहा है लोकेशन को ऑन करने के लिए। आप यहाँ पर ओके पर जैसे ही क्लिक करेंगे लोकेशन ऑन हो जाएगा आपके मोबाइल का। उसके बाद ही आप लोग पेमेंट कर पाएंगे। यदि आप यहाँ पर लोकेशन को ऑन नहीं करते हैं तो फिर आप लोग google pay के माध्यम से पेमेंट नहीं कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर नो थैंक्स पर क्लिक करते हैं। दोस्तों देख सकते हैं यह पेमेंट नहीं हो रहा है। यहाँ पर फिर से आ गया है पे करने के लिए, फिर आप पे पर क्लिक करेंगे तो फिर से आपको यहाँ पर लोकेशन को ऑन करने के लिए कहा जाता है। आप ओके पर क्लिक करेंगे तो लोकेशन आपका ऑन हो जाएगा। उसके बाद आप लोग आसानी से google pay के माध्यम से पेमेंट कर पाते हैं। लेकिन दोस्तों यदि आप phonepe के माध्यम से किसी को भी पेमेंट करते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर पेमेंट करते हैं, पे पर क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर देखिए लोकेशन को ऑन करने के लिए नहीं कहा गया है। यहाँ पर upi पिन पूछा जा रहा है। जैसे हम यहाँ पर upi पिन फिलअप करेंगे यह पेमेंट हो जाएगा। तो यहाँ पर phonepe में लोकेशन की परमिशन नहीं मांगा जाता है। दोस्तों यदि आप सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के upi app bhim sent upi को ओपन करते हैं और इसमें आप लॉगिन करते हैं तो लॉगिन करने के बाद यहाँ पर देखिए लिखा हुआ आएगा आपको लोकेशन को ऑन करने के लिए, देख सकते हैं। तो यहाँ पर सेंट्रल बैंक के upi ऐप में भी लोकेशन का परमिशन मांगा जा रहा है। आप यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे तो लोकेशन ऑन हो जाएगा। उसके बाद ही आप लोग यहाँ पर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का upi ऐप इस्तेमाल कर पाएंगे। यदि आप नो थैंक्स पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आगे का प्रोसेस ही नहीं होता है, यहाँ पर लॉगिन ही नहीं हो पाता है।
दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं npci के तरफ से यह नोटिस जारी किया गया है और यह नोटिस 5 जुलाई 2022 को ही जारी किया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है टू ऑल upi मेंबर्स, यानी कि जितने भी थर्ड पार्टी upi ऐप हैं या फिर जितने भी बैंक हैं जो कि upi सर्विस प्रोवाइड कराती है उन सभी को यह नोटिस जारी किया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं सब्जेक्ट में लिखा हुआ है guidelines on capturing customer location on UPI apps, यानी कि upi में लोकेशन को कैप्चर करता है उन सभी को यह नोटिस जारी किया गया है। दोस्तों इस गाइडलाइन में बहुत कुछ लिखा हुआ है, लेकिन आपको हम यहाँ पर शॉर्ट में बताते हैं। यहाँ पर कहा गया है कि आप किसी भी तरीके से यूजर को लोकेशन शेयर करने के लिए बाध्य नहीं कर सकते हैं, यानी कि वह लोकेशन को शेयर करता है अपना तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर कोई लोकेशन को शेयर नहीं करता है तो भी आप upi payment को रोक नहीं सकते हैं, यानी कि बिना लोकेशन को ऑन किए हुए भी आप upi payment कर सकते हैं। तो इस तरीका से यहाँ पर npci ने upi सर्विस देने वाले थर्ड पार्टी upi ऐप या फिर जितने भी बैंक हैं उन सभी को यह नोटिस जारी किया गया है। यदि कोई भी upi ऐप इस तरीका से लोकेशन को ऑन करने के लिए कहता है तो फिर npci इस पर एक्शन लेगी। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा दिक्कत होने वाला है google pay को, क्योंकि google pay में ही आप जब google pay के माध्यम से upi payment करते हैं तो वहाँ पर लोकेशन को ऑन करने के लिए कहा जाता है। जब तक आप लोकेशन को ऑन नहीं करते हैं तब तक आप पेमेंट नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा और भी upi ऐप है जिसमें कि लोकेशन को ऑन करने के लिए कहा जाता है, उसके बाद ही लोकेशन को ऑन करने के बाद ही आप लोग वहां पर upi के माध्यम से पेमेंट कर पाते हैं। तो सबसे ज़्यादा दिक्कत यहां पर google pay को होने वाला है। बाकी और भी ऐप हैं जिसमें कि लोकेशन को ऑन करने के लिए कहा जाता है, लेकिन phonepe में भी आप upi के माध्यम से पेमेंट करते हैं तो वहां पर लो-, लोकेशन की परमिशन नहीं मांगा जाता है। आप लोग बिना लोकेशन का, बिना लोकेशन को ऑन किए हुए ही phonepe के माध्यम से पेमेंट कर पाते हैं।
तो यहाँ पर जो npci के तरफ से नया गाइडलाइन जारी किया गया है, अब आपको सभी upi ऐप में बिना लोकेशन का परमिशन ऑन किए हुए ही पेमेंट करने का ऑप्शन मिलने वाला है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करना मत भूलिएगा। फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।